नमस्कार, मैं रविशंकर, न्यूज़ क्लिक के इस वीडियो में आपका स्वागत है। इन दिनों माहौल क्रिकेट वर्ल्ड कप का है और फैंस का जोश हाई है। फैंस के जोश को हम और हाई करेंगे विश्व कप के इतिहास में हुए भारत पाकिस्तान के मुकाबलों और कुछ रोचक किस्सों के बारे में बात करके। आपको बता दें कि 2023 से पहले दोनों देशों की टीमें वनडे वर्ल्ड कप में सात बार आमने सामने आ चुकी हैं, मगर एक भी बार पाकिस्तान जीत नहीं पाया है। हालाँकि मैच जरूर बहुत क्लोज हुए हैं। चलिए अब दोनों टीमों के ऐतिहासिक मैचों और किस्सों को भी जान लेते हैं। शुरुआत करते हैं वर्ल्ड कप उन्नीस सौ बानबे से। पहला मौका था जब वर्ल्ड कप में इंडिया और पाकिस्तान के बीच मैच खेला गया। प्लेयर्स पर प्रेशर जबरदस्त था। भारत ने पहले बैटिंग की, जिसमें सचिन तेंदुलकर ने बावन और कपिल देव ने 25 रन बनाए। पाकिस्तान को लक्ष्य मिला 217 रनों का, लेकिन वो 173 रन ही बना सकी। भारत जीता और मैन ऑफ द मैच हुए सचिन तेंदुलकर। लेकिन इस मैच में नतीजे से इतर एक बहुत आइकॉनिक घटना घटी। दरअसल पाकिस्तान के आमिर सुहैल और जावेद मियांदाद बैटिंग कर रहे थे। इसी दौरान विकेट कीपिंग कर रहे किरण मोरे ने मियांदाद को कुछ कहा होगा तो मियांदाद ने इसकी शिकायत अंपायर से कर दी, लेकिन अंपायर ने ध्यान नहीं दिया। इसी बीच एक गेंद पर मोरे ने मियांदाद को रन आउट करने की कोशिश की, तो पता नहीं ऐसा क्या हुआ कि मियांदाद ने बल्ला ऊपर कर जोर-जोर से छलांग मारनी शुरू कर दी, जिसकी चर्चा आज भी खूब होती है। चलिए अब चलते हैं वर्ल्ड कप उन्नीस सौ छियानबे में। 9 मार्च की तारीख थी, मौका था क्वार्टर फाइनल का। भारत ने पहले बैटिंग कर पाकिस्तान को 288 रनों का टारगेट दिया। चेस करने उतरे पाकिस्तान ने 15 ओवर से पहले ही 100 रन बना डाले। सईद अनवर आउट हो गए, मगर आमिर सुहैल अब भी धुने जा रहे थे। फिर 15वां ओवर लेकर वेंकटेश प्रसाद आए। उन्होंने सुहैल को लगातार 2 गेंदें डॉट कराई, लेकिन सुहैल ने पांचवी गेंद पर चौका जड़ दिया। इसके बाद सुहैल आगे चलकर आए और वेंकटेश को बल्ले से बाउंड्री की ओर इशारा कर चिढ़ाने लग गए। प्रसाद ने अगली ही गेंद पर उन्हें क्लीन बोल्ड कर दिया। यह किस्सा हमेशा याद किया जाता है। इस मैच को भारत ने जीता था और 93 रन बनाकर Navjot Singh Sidhu man of the match चुने गए थे। अब बात वर्ल्ड कप 1999 की। यूके के मैनचेस्टर में यह मुकाबला 8 जून को हुआ, जिसमें इंडिया 47 रन से जीत गई। मैच में वेंकटेश प्रसाद ने 27 रन देकर 5 विकेट झटके थे और मैन ऑफ द मैच भी हुए थे। अब बात 2003 वर्ल्ड कप की। इस वक्त तक सचिन तेंदुलकर खुद को दुनिया का बेस्ट बल्लेबाज साबित कर चुके थे, तो पाकिस्तान की रफ्तार शोएब अख्तर को वकार यूनुस और वसीम अकरम जैसे लीजेंड्स का उत्तराधिकारी बताया जाने लगा था। लेकिन सेंचुरियन में खेले गए भारत पाकिस्तान मुकाबले को भला कौन भूल सकता है। मैच में सचिन तेंदुलकर 75 गेंदों पर 98 की जबरदस्त पारी खेलकर मैन ऑफ द मैच चुने गए थे, मगर सबसे ज्यादा यादगार रहा था शोएब अख्तर की गेंद पर कट लगाया गया ऑफ साइड का सिक्सर जो सचिन तेंदुलकर ने मारा था।
अब आ जाइए वर्ल्ड कप 2011 में। इस बार तारीख थी 30 मार्च, मैदान था पंजाब का मोहाली और मैच था सेमीफाइनल। इसमें पाकिस्तान 29 रनों से हारकर टूर्नामेंट से बाहर हो गया। सचिन तेंदुलकर को मैन ऑफ द मैच चुना गया क्योंकि उन्होंने 85 रनों की बेहद शानदार और महत्वपूर्ण पारी खेली थी। अब बात वर्ल्ड कप 2015 की। इस बार तारीख थी 15 फरवरी और मैदान था एडिलेड। यहां भी पाकिस्तान 76 रन से हार गया। इस मैच में Virat Kohli man of the match चुने गए क्योंकि उन्होंने 126 बॉल्स पर 107 रन बनाए थे। अब आते हैं वर्ल्ड कप 2019 में। इस बार दोनों टीमों के बीच मैच 16 जून को मैनचेस्टर में खेला गया। भारत ने 5 विकेट खोकर 336 रन बनाए, जिसमें रोहित शर्मा ने 140 रनों की शानदार पारी खेली। इस मैच को टीम इंडिया डकवर्थ लुईस नियम के अनुसार 89 रन से जीत गई, जबकि पाकिस्तान टीम 212 रन ही बना सकी। वैसे तो भारत पाकिस्तान का हर मुकाबला हाइपर ही होता है, चाहे वर्ल्ड कप हो या छोटा टूर्नामेंट, जिसका एक कारण दोनों देशों के राजनीतिक संबंध भी हैं। लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि आईसीसी और ब्रॉडकास्टर्स इसे भुनाने में कसर नहीं छोड़ते। ऐसे में दो ऐसे भी मुकाबले हैं जो दोनों देशों के फैंस या क्रिकेटर कभी नहीं भूल सकते। तो चलिए उनकी बात करते हैं। सबसे पहले बात नवंबर 1978 की। तीन मैचों की वनडे सीरीज खेली गई, 40-40 ओवर की। पहला मैच क्वेटा में हुआ, भारत जीता। दूसरा सियालकोट में हुआ, पाकिस्तान जीता। अब तीसरा मैच चल रहा था साहिलवाल में। 205 रन को चेस कर रही भारतीय टीम ने 37 ओवर तक दो विकेट खोकर एक सौ तिरासी रन बना लिए। तभी पाकिस्तानी गेंदबाज सरफराज नवाज ने चार लगातार बाउंसर फेंकी, लेकिन अंपायर ने वाइड या नो नहीं दी, जिस पर भारत के कप्तान बिशन सिंह बेदी इतना गुस्सा हो गए कि उन्होंने मैच खेलने से मना कर दिया। आखिर में पाकिस्तान को जीत दे दी गई, लेकिन यह मैच हमेशा के लिए यादगार हो गया। इसके बाद बात करते हैं 2 अप्रैल 1986 की। तब ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, श्रीलंका, भारत और पाकिस्तान, इन पांच टीमों ने ऑस्ट्रल एशिया कप में हिस्सा लिया था, मगर फाइनल मुकाबला हुआ भारत और पाकिस्तान के बीच। सुनील गावस्कर के जबरदस्त बानबे और श्रीकांत के 75 रन की बदौलत भारत ने 50 ओवर में 245 रन बना डाले। पाकिस्तान चेस करने उतरा। अब मैच का आखिरी ओवर था। क्रीज पर तौसीफ अहमद और जावेद मियांदाद थे। गेंद थी चेतन शर्मा के हाथ में। पांचवी गेंद पर जैसे तैसे कर तौसीफ ने मियांदाद को स्ट्राइक दे दी। अब आखिरी गेंद पर जीत के पांच रन चाहिए थे, यानी अगर चौका लग जाए तो टाई, छक्का लग जाए तो जीत। अब चेतन शर्मा ने मारी जोरदार यॉर्कर, लेकिन वो हो गई फुल टॉस, जिसका फायदा उठाकर मियांदाद ने छक्का जड़ दिया।
आपको बता दें कि पाकिस्तान क्रिकेट में इतिहास का ये मैच अलग से दर्ज है और आज भी मियांदाद के इस छक्के का जिक्र किया जाता है। चेतन आज भी वो गेंद नहीं भूले और इसका जिक्र हमेशा करते रहते हैं। वैसे ये कहना गलत नहीं होगा कि क्रिकेट या किसी भी खेल में कुछ खट्टी मीठी यादें बेहद ज़रूरी होती हैं ताकि दर्शकों का रोमांच बना रहे। न्यूज़ क्लिक की इस वर्ल्ड कप वीडियो सीरीज के अगले हिस्से में कुछ और रोचक किस्से आपके सामने रखेंगे। तब तक के लिए शुक्रिया।